हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। Welcome to my channel NEHASHA passion. आज आपके साथ मैं गुड वाइब्स का gold natural glow facial kit share कर रही हूँ। तो स्टेप बाय स्टेप आपके साथ मैं सारे कुछ शेयर करूँगी। और इस बॉक्स के पीछे आपके पीछे लिखा हुआ है benefits, how to use and be careful of, ठीक है। तो आप यहाँ से पढ़कर अपना facial स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको चार ट्यूब्स मिलेगी जिसमें step one, two, three and four लिखा हुआ है। तो आप उसके अकॉर्डिंगली अपना facial स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैं डाबर का रोज़ वाटर ले रही हूँ। इसको अच्छे से मैंने अपने फेस पर स्प्रे किया सो that कि जो मेरे अगर इस पर कोई भी तरह की डस्ट या पोल्यूशन मेरे फेस पर होगा वो अच्छे से रिमूव हो जाएगा। क्योंकि मैं थोड़ी देर पहले मार्केट गई थी तो बस मैंने उस टाइम मॉइस्चराइज़र ही यूज़ किया था, बट जब मैंने घर आके इसको वाइप किया तो आप देख सकते हो कितना सारा जो डस्ट है वो मेरे फेस से निकली। तो आप भी जब facial शुरू करें तो अच्छे से अपना मुँह जो फेस है वो अच्छे से साफ़ कर लें। आप देख सकते हो ये कितनी सारा जो पोल्यूशन है मेरे फेस पे था, ये जो मैंने साफ़ किया। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप यूज़ कर रही हूँ मैं एज अ क्लींजर। आपने थोड़ा सा लेनी है क्रीम को और अपने फेस पर अच्छे से इसको अप्लाई कर लेना है। बस आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब आप इसको लगाते हो तो अपने आईज से इसको थोड़ा सा दूर रखना है, आईज के पास इसको नहीं यूज़ करना है। नीचे नीचे आप इसको और अपने नेक पे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। इसमें facial में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं कि आप स्टेप्स को अच्छे से करेंगे तभी रिज़ल्ट आता है। नहीं तो कई लोग बोलते हैं कि हमने facial किया, इत-, इतना महंगा facial किया बट उसका कोई रिज़ल्ट नहीं आया। तो उसका कारण ये होता है कि आपके कहीं ना कहीं हैंड मूवमेंट से आपके जो स्टेप्स हैं उसकी कहीं पर कमी रही है, जिसके कारण आपका रिज़ल्ट अच्छा नहीं आया। यहाँ पर मैं फाइव स्टेप्स करूँगी। वन है centre of the eyebrow, second होता है हेयर लाइंस, थर्ड होता है टेम्पल एरिया, फोर्थ होता है centre of the ear, last होता है डाउन ऑफ द ईयर। ये फाइव पॉइंट्स होते हैं जो हमें अच्छे से इसको प्रेस करना होता है। फिर मैं थोड़ा सा करूँगी, फिर first centre of the eyebrow, then hair lines, temple area, centre of the ear and down of the ear. ये एक्यूप्रेशर की तरह आपने इसको अच्छे से प्रेस करना है। और नीचे यहाँ पर मैं अपने चिन के पास ये क्रिस क्रॉस कर रही हूँ ऑफ, ऑफ अपर लिप्स, जिसमें जैसे कि रिंकल पड़ते हैं तो उससे क्या होता है ये रब आउट हो जाते हैं यहाँ से हमारे जो रिंकल होते हैं ना आपके। और सेकंड मैं ले रही हूँ यहाँ पर स्क्रब ले रही हूँ, बहुत अच्छा स्क्रब है ये, आप देख सकते हो बिल्कुल, क्योंकि गोल्ड की किट है तो सब कुछ गोल्डन गोल्डन था इसमें, तो जो मुझे बहुत पसंद आया। और इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी थी। आपने इसको अपने फेस पर जेंटली अप्लाई कर लेना है।
आप देखिए, और बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आया मुझे। बहुत पर्सनली मैंने फ़र्स्ट टाइम गुड वाइब्स की किट यूज़ की, बट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। इसी तरह मैंने अपने फोरहेड पर और इस पर सारी जगह, पहले जो भी आप स्क्रब क्रीम लगाते हो पहले पूरे फेस पर जेंटली उसको आप स्प्रेड कर लीजिए। अभी जैसे हम यहाँ पर हमारी लाफिंग लाइन आती है ना, तो उसको डिज़ोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, फिंगर से अपलिफ्टिंग करेंगे, सो that कि जो हमारे यहाँ पर रिंकल्स पड़ते हैं वो यहाँ से डिज़ोल्व हो जाए यहाँ से। तो मतलब जब आप facial करते हो तो आपका हर स्टेप का कोई ना कोई मकसद होना चाहिए, आप ये स्टेप किस लिए कर रहे हो। ऐसे नहीं होता कि जब आपने फेस को रगड़ना है तो आपका जो ग्लोइंग फेस हो जाएगा, नहीं, हर एक स्टेप का मतलब होता है गाइज। इसी तरह जैसे हमारे की लिप्स के साइड में भी यहाँ रिंकल्स होते हैं तो उनको भी दूर करने के लिए हम ये वाला स्टेप करते हैं। जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, आपने बिल्कुल ऐसा ही करना है। फिर वही first step, centre of the eyebrow, hair line, temple area, then centre of the ear and down of the ear. ये तो जो भी स्टेप करोगे उसके साथ साथ करना है। फिर यहाँ पर आपने अच्छे से डैप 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 करना है अपने जो चिक्स पे, सो that कि जो ओपन जो पोर्स हैं हमारे अच्छे से ओपन हो जाएं। फिर मैं यहाँ पर अंडर आइज़ कर रही हूँ। अंडर आइज़ के नीचे भी हमारे रिंकल्स पड़ जाते हैं, इसको आपने अच्छे से करके हमने इसको लेके जाना है अपना टेम्पल एरिया की तरफ लेके जाना है। और अच्छे से आप इसको प्रेस कीजिए सो that कि आपको रिलैक्स मिले। अगर आप किसी को किसी की मसाज भी करते हो तो उनको भी रिलैक्स मिलना चाहिए, और, और facial करना ही का मतलब ही है कि आपको रिलैक्सेशन मिले। तो ऐसे आपने, मैंने और मेरे थोड़ा सा स्क्रब करते हुए ड्राइनेस होगी तो मैंने थोड़ा सा वाटर अपने हैंड पे अप्लाई करके अपने फेस पे लगाया। इसी तरह आपने नेक को भी साथ साथ कवर करते जाना है। जैसे डबल चिन होती है ना, डबल चिन को आपने डिज़ोल्व करने के लिए आपने अपलिफ्टिंग करनी है, ऊपर की तरफ अपलिफ्टिंग करनी है अपने फेस का। अभी देख सकते हो अभी स्क्रबिंग करी और ग्लो मेरा कितना अच्छा आना स्टार्ट हो गया है। अब थर्ड मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर मसाज क्रीम। ऐसे मैंने हैंड पे ले लिया। फर्स्ट स्टेप वही कि जब भी आप कोई क्रीम अप्लाई करें तो जेंटली अपने पूरे फेस पर इसको अच्छे से अप्लाई कर लेना है। आई से अपने दूर रखना है आपने इसको, फेस पर अच्छे से, नेक पर सारे अपने लगा लेनी है। अब मैंने इसको पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया। अब मैं यहाँ पर अब मैं ये यहाँ पर करूँगी bridge of the tip of the nose से शुरू करूँगी। आपने ऊपर की तरफ करना है, ये ब्रिज ऑफ द नोज़ करना है आपने, बल्कि इसको प्रेस करना है। अब क्या होता है, हमारी आईज़ के ऊपर यहाँ पर भी रिंकल्स पड़ जाते हैं, तो उसके लिए भी आपने अपलिफ्टिंग करनी है। आईज़ की अपलिफ्टिंग करके आपने जो रिंकल्स हैं वो उसको यहाँ से रिमूव करना है हमने। तो हमने अलग अलग जो फिंगर्स का अलग अलग प्रेशर होता है, इसलिए पहले मैं मिडल, रिंग फिंगर, ये सारे इंडेक्स फिंगर, सारे अलग अलग फिंगर से इस पर मसाज दूंगी, क्योंकि हर फिंगर का अपना एक प्रेशर होता है। तो आपने ये ज़रूर स्टेप करना है। इससे क्या होता है, या ऐसी अंडर आइज भी हमारे रिंकल्स होने पड़ने स्टार्ट हो जाते हैं जब आफ्टर फोर्टी फाइव फिफ्टी, तो उसमें यहाँ पर इसलिए ये वाला स्टेप किया जाता है। इसी तरह जब हमने अपने चीक्स के पास करना है तब भी हमने अपनी middle finger, ring finger, index finger, सारे फिंगर्स के प्रेशर्स को देख के अच्छे से अपने चीक्स को अपलिफ्टिंग करना। मसाज हमेशा आपकी अपलिफ्टिंग होनी चाहिए। अगर आप नीचे को हमेशा कभी भी मसाज करोगे तो आपकी स्किन लूज़ हो जाएगी। तो आपने हमेशा जब भी करनी है तो ऊपर की तरफ करनी है। अब मैं ये इसीलिए करती हूँ, यहाँ पर मैं डैप कर रही हूँ, उसके बाद में मैं पिंचिंग, पिंचिंग मैं इसलिए कर रही हूँ मेरे ओपन पोर्स हो जाएँ और जो मैं क्रीम अप्लाई करी है वो मेरे फेस के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए, इसलिए मैं वो कर रही हूँ। ब्लड सर्कुलेशन हमारा अच्छा होगा। तो इसी तरह मैं सारे फिंगर के प्रेशर के से अपने यहाँ पर मसाज दी। इसी तरह मैंने अपना नीचे अपने नेक के पास ये डबल चिन जो होती है वो हमारी कम हो जाती है जब ये वाला स्टेप करते हैं। हमने एट बनाना है, एट भी हमारा अपलिफ्टिंग की तरफ होना चाहिए, जैसे मैं कर रही हूँ ऐसे ऊपर को जाना चाहिए एट। यहाँ नोज़ के पास मैं ऊपर की तरफ कर रही हूँ सो that कि जो हमारे इधर रिंकल्स होते हैं वो भी डिज़ोल्व हो जाए। अब मेरा लास्ट स्टेप रह गया है फेस मास्क। ऐसे मैंने लिया है क्योंकि पहले ही बिल्कुल हमें रेडीमेड होता है बिल्कुल ही। हमने ब्रश के से, ब्रश की हेल्प से इसको मैंने अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया। आप ब्रश से लगाया करो गाइज़, उससे बहुत अच्छा लगता है। आप फिंगर्स लगाते हो तो कहीं पर थोड़ा पैची पैची सा लगता है, तो आप ब्रश से लगाओगे तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आएगा। मैंने पूरे फेस पे, और जब भी आप मसाज करें तो 45 मिनट्स की मसाज होनी चाहिए आपकी। अभी मेरे पूरे फेस पे अच्छे से हो गया, मैंने इसको वॉश कर लिया। देखो गाइस, ये मैंने सिर्फ कितना अच्छा ग्लो आया है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको कैसा लगा। बहुत अच्छा आया है और मैंने फर्स्ट टाइम गुड वाइब्स की ये यूज़ किया और मुझे बहुत पर्सनली बहुत अच्छी लगी है। और आप मुझे बताना कि आपको कैसा लगा मेरे फेस पे ग्लो। आप देख सकते हो बिल्कुल क्लोज में दिखा रही हूँ आपको। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Okay bye.